हमारी शाम की छोटी मोटी भूग के लिए भावनेगर का स्पेशल ये भूंगला बटे का आपने एक बाट राई कर लिया ना तो आप इससे ही बनाओं तो मैंने यहाँ पर प्रेशर कुक कर लिया है हमारे छोटे वाले आलू को हमारे आलू कम्प्लितरी कूल डाउन होने के बादी हम इससे छीलेंगे नहीं तो हमारे आलू एकदम मशी हो जाएंगे और यह हमारे आलू को हमने अच्छे से छील कर तयार कर लिया है तो next हम भूंगला फ्राई करेंगे लिए थोड़ी सी हल्दी पाउडर नमक स्वादनुसार रेच चिली पाउडर धन्या जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढखकर पकाएंगे 5-6 मिनिट के लिए और ये हमारी ग्रेवी अच्छे से पक गई है इसमें ते ग्ला के साथ